एक तरफ तो मेहनत करने वाले लोग हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, और दूसरी तरफ पूंजीपति हैं जो उनका शोषण कर रहे हैं। मीडिया में पूंजीपतियों के पक्षधर, सरकार के पक्षधर लोग हैं और दूसरी तरफ जो सच दिखाने वाले लोग हैं। पोल खुल जाएगी, ग्राउंड में चलो हमारे साथ, हम आपको दिखाते हैं कि सच्चाई क्या है।
जो भी इस टाइम अन्नदाता जो इस देश को देने वाला है वही भुखमरी की कगार पर है, तो देश कैसे चलेगा?
इंसान को इंसान नहीं समझते, सिर्फ एक हिंदू मुस्लिम का एक मामला चल रहा है, इसको उलझा देते हैं।
नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. इस वक्त मैं दिल्ली के जंतर मंतर पर हूँ। जंतर मंतर पर यूँ तो लगातार धरना प्रदर्शन होता रहता है, लोग अपनी हक अधिकार के लिए या लगातार आवाज़ें उठाते रहते हैं, लेकिन जो किसान है, जो अन्नदाता है, वो लगातार आवाज़ें उठा रहा है, लेकिन सरकार तक उनकी आवाज़ें पहुंच नहीं रही हैं। तो सोचिए किस तरीके से यहाँ पर जो आज धरना प्रदर्शन किया जा रहा है भारतीय किसान यूनियन किसान सरकार के द्वारा, तो आप सोचिए कि भारत का अन्नदाता कितना परेशान है कि उसे सड़कों पर आना पड़ रहा है। जब भारत का अन्नदाता ही परेशान होगा तो आप सोचिए कि आम इंसान की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा। तो अभी आ, उन्हीं लोगों से जानते हैं जो यहाँ पर धरना प्रदर्शन के लिए आए हैं। सर, क्या नाम है आपका?
एहतसाम अली।
जी, तो यहाँ प्रदर्शन करने का क्या मकसद है आपका?
हमारा मकसद है किसानों का बिजली का बिल माफ़ और कर्जा माफ़। किसान बहुत परेशान हो चुका है इस टाइम, क्योंकि आत्महत्या के लिए मजबूर है। गन्ने का भुगतान नहीं हो रहा और गेहूं की और धान की उचित मूल्य नहीं मिल पा रहा और खाद के रेट दुनिया भर के डबल हो गए और पचास किलो की जगह पैंतालीस किलो हो गया। डाई पहले पचास किलो आती थी, अब पैंतालीस किलो आ गई और रेट डबल हो गए। तो किसान क्या करेगा? आत्महत्या के लिए मजबूर है।
किसान तो बहुत मजबूत है देश का।
मजबूत कहाँ छोड़ा, अब तो मरने के लिए मजबूर है। साढ़े सात सौ तो अभी कुछ दिन पहले धरना प्रदर्शन हुआ, उसमें शहीद हुए, बाकी उन्हें मुआवजा मुआवजा आज तक नहीं मिला। मोदी सरकार ने वो मान भी लिए थे सारी किसानों की शर्तें, लेकिन क्या होगा, किसान क्या करेगा मजबूर होकर।
लेकिन सरकार तो दावे वादे करती आ रही है कि किसान खुश है, विकास हो रहा है, चाइना टाइट हो रहा है, आप देख रहे हैं देश में कितना विकास हो रहा है। लाल किला के प्रांगण से जब मोदी जी इस तरीके की बातें कर रहे हैं तो आप संतुष्ट नहीं है उनकी बातों से?
खाली वादे खोखले वादे हैं और कुछ नहीं, जुमलेबाजी के अलावा कुछ नहीं। क्या पंद्रह लाख खाते में आए? बताओ, आए? एक नहीं आए, एक रुपया भी नहीं आया।
नहीं आए हैं।
पंद्रह लाख तो दूर की बात। व्यापारी व्यापारी को देखो, अगर किसान के घर में पैसा नहीं है, किसान मार्केट में नहीं जाएगा, व्यापारी जीरो बैठा है, मजदूर जीरो बैठा है, हर जगह बुरा हाल है। जो भी इस टाइम अन्नदाता जो इस देश को देने वाला है वही भुखमरी की कगार पर है, तो देश कैसे चलेगा?
लेकिन जो वादे किए जा रहे हैं उस पर क्या कहेंगे? मतलब आपको एमएसपी के लिए बोला गया था और लगातार जब इतना बड़ा विशाल धरना प्रदर्शन किया गया था किसानों द्वारा, उनको सहानुभूति भी दी थी उन्होंने और कहा कि भाई मैं जो है किसानों को समझा नहीं पा रहा हूँ या फिर वो मेरी बात नहीं समझ पा रहे हैं, आप लोग नहीं समझ पा रहे हैं।
हमारे, हमारी यूनियन का एक मेन मकसद है किसान आयोग का गठन किया जाए और उस गठन के जरिए हमारी सरकार से डायरेक्ट बात हो जाए, क्योंकि कोई भी जो भी समस्या होगी हम सरकार तक पहुंचा, पहुंचा तो सकेंगे।
हम्म, हम्म,
अभी सरकार तक पहुंच ही नहीं पाती आधी बातें, और अगर पहुंची, पहुंच जा तो वो नज़रअंदाज कर दे, तो फिर क्या कर पाएगा किसान?
हम्म, हम्म।
मरने के अलावा कोई मामला नहीं।
सरकार तक आप बोल रहे बातें नहीं पहुंच रही, सरकार तक तो सारी बातें पहुंच रही हैं, विकास कैसे हो रहा है?
तो फिर सरकार सिर्फ कौन सा विकास, कैसा विकास, ये तो बताओ।
हिंदू राष्ट्र बन गया है,
हिंदू राष्ट्र बन गया है, हिंदू और मुसलमान को आपस में लड़ा रहे हैं, बस ये विकास है और क्या है?
हम्म, यही विकास है।
यही विकास है।
और जो विकास है वो तो खुश है,
बताओ कौन सा विकास है, एक विकास बता दो।
पूरी जनता खुश है, फिर ये जीत के कैसे आ रही है?
जनता कहाँ खुश है? रोज अगर पिछली बार congress की सरकार में अगर दस रोज मरते थे, आज दस हजार मर रहे रोज भुखमरी से, इतने परेशान है लोग।
हम्म, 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 हम्म।
बताओ क्या करेंगे?
अच्छा, और भी लोग हैं उनसे भी जानते, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मुसारिफ चौधरी, पश्चिम प्रदेश अध्यक्ष, भारतीय किसान यूनियन।
हम्म, आप भी परेशान हैं?
सब किसान परेशान हैं, तो हम भी किसान हैं, हम भी परेशान हैं।
अच्छा, परेशान है, लेकिन क्यों परेशान है?
इस वक्त
क्या मोदी जी, क्या सरकार समझा नहीं पा रही है आप लोगों को?
सरकार किसानों की बात नहीं समझ पा रही,
किसानों की बात नहीं समझ रही।
किसानों की समा बात नहीं समझ पा रही।
हम्म,
नंबर एक, किसान इस वक्त बिजली के बिल से बड़ा परेशान है, बहुत ज़्यादा बिजली के बिल आ रहे हैं।
हम्म,
हम सरकार से निवेदन करते हैं कि जो बिजली के बिल हैं वो माफ़ किए जाएं, जो उनका जो कर्ज़ है, जो लोन वगैरह ले रखे हैं, कर्ज़ कार्ड वगैरह है, वो माफ़ किए जाएं।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जो
लोन में तो आपको छूट दी गई है।
कोई छूट नहीं है, ऐसी इसे छूट नहीं कहते।
हम्म,
और जो एमएसपी कानून जो बनाया, उसकी मान बात की गई थी, अब तक वो उस पर सरकार खरा नहीं उतर पाई।
हम्म।
तो जो मुद्दे हैं,
तो कैसे खरी उतरेगी सरकार?
तभी मसले हल हो जाएंगे तो ऑटोमेटिक खरी उतर जाएगी।
हम्म,
तब एक भी मसला हल नहीं हुआ तो इस वजह से किसान परेशान हो रहे हैं। आज फिर जंतर मंतर धरने
क्या करे सरकार, इतने मोदी जी बिजी रहते हैं, आपको पता है, इतना विदेशों में जाते हैं, रोज आए दिन आप ही के लिए, इसी देश के लिए काम कर रहे हैं, क्या क्या देखें वो?
आज वो माननीय प्रधानमंत्री जी विदेशों में घूमते, आज तक एक भी जवान देश का शहीद हुआ है, किसी के घर गए,
हाँ। हम्म,
किसी किसान के घर गए?
हम्म,
साढ़े सात सौ किसान यहाँ पर शहीद हुए हैं।
हम्म,
इतना दो साल तक धरना प्रदर्शन चला है, सात सौ से ज़्यादा किसानों ने शहादत दी है।
हम्म,
क्या किसी के घर गए प्रधानमंत्री जी?
हम्म।
किसी के घर तो नहीं गए। विदेशों से घूमने से मन से बोलते हैं, मन से नहीं बोलते हैं।
मंच से तो बोलते हैं ना, घर घर जाएंगे, मन की बात करते हैं।
मन की बात नहीं करते, मन को भटकाने की बात करते हैं।
और कितनी मन से बोले, मन को भटकाने की बात कर रहे हैं आप। ये
सिर्फ बांट को, समाज को बांटने की बात करते हैं, इंसान को इंसान नहीं समझते।
हम्म,
सिर्फ एक हिंदू मुस्लिम का एक मामला चल रहा है, उसको उलझा देते हैं।
हम्म। तो सरकार उलझा रही है या फिर आप लोग जनता बेवकूफ बन रही है?
जनता बेवकूफ़ नहीं है, सरकारी जनता को बेवकूफ़ बना रही है।
सरकार ही बना रही है, बड़ा आरोप लगा रहे हैं आप। हैं? अभी और भी हैं, और भी हैं, और भी जानते हैं।
जो सच है वो तो सच है।
सर क्या नाम है आपका?
सोमनाथ।
जी, तो क्या वजह है कि किसान इतना परेशान हो रहा है, बार बार हताहत हो रहा है, बार बार रोडों पे आ रहा है?
इसके लिए पूरी तरह से सरकार की नीतियाँ जिम्मेदार हैं। आज जो सरकार नीतियाँ बना रही है पूरी तरह से पूंजीपतियों के पक्ष में बना रही है। आज हम अगर देखें तो ये देश एक देश नहीं है, दो देश हैं। एक तरफ तो मेहनत करने वाले लोग हैं, किसान हैं, मजदूर हैं, और दूसरी तरफ पूंजीपति हैं जो उनका शोषण कर रहे हैं। तो आज जो ये सरकार है इसकी तमाम नीतियाँ, कानून और हम देखते हैं पूंजीपतियों के पक्ष में हैं। अभी देखो, किसान को ये डीजल है, खाद है, दवाइयाँ हैं, इसके रेट कौन तय करता है? तो पूंजीपति तय कर रहे हैं और सरकार उनकी मदद कर रही है। अभी वैसे तो कृषि कानून ये वापस ले लिए, लेकिन हम हरियाणा से हूँ मैं, हरियाणा में कैथल जिला में अडानी का गोदाम बना हुआ है, अभी पीछे गेहूं बिकी है और वहाँ सरकार ने खुद चिट्ठी जारी कर दी कि गेहूं जो है ना आसपास की मंडियों की इसी गोदाम में बिकेगी, मंडी में नहीं बिकेगी। तो टेढ़े तरीके से तो ये पूरी तरह से जो अंबानी अडानी है उनके नियंत्रण में मतलब यानी कि अनाज को ले जाने की पॉलिसी चल रही है अभी भी, यानी कि ऊपर से तो कह दिया कानून खत्म हो गए। तो इससे ये पता चलता है कि ये सरकार कितनी झूठी है, कितनी पाखंडी है, कितनी दोगली है और अपनी बात पर भी टिकने वाली नहीं है। और ये असली में काम किसके लिए कर रही है ये हम देख सकते हैं।
किसके लिए काम कर रही है? जनता के लिए काम नहीं कर रही है क्या?
जनता इसके लिए जो ना सारे जनता के लिए काम करती तो फिर ये जनता इसके खिलाफ क्यों होती? आप यूँ देखो, हर रोज तो कर्मचारी रो रहे हैं, किसान रो रहे हैं, मजदूर रो रहे हैं। अभी मनरेगा की देखो, ये मनरेगा में वैसे सौ दिन की रोजगार गारंटी मिली हुई है, लेकिन क्या मोदी जी बता सकते हैं कि जिनका जॉब कार्ड बना हुआ है, जिन्होंने काम की मांग करी, उनको हमने पूरे सौ दिन काम दे दिया? मजदूर तो रो रहे हैं, उनको जो है दिहाड़ी दे नहीं रहे हैं। यानी कि जो कम से कम दिहाड़ी हरियाणा जैसे हरियाणा में तीन सौ इकतीस रुपये दिहाड़ी है, अब वो तीन सौ इकतीस रुपये दिहाड़ी में आज तो चूल्हा नहीं चल सकता है। यहाँ आप, आप देखें पाँच सदस्यों का अगर परिवार है तो आज महंगाई के हिसाब से अगर देखें, खुद सरकार ने फार्मूला बनाया था उन्नीस सौ सत्तावन में और न्यूनतम मजदूरी अधिनियम है उन्नीस सौ अड़तालीस में बना हुआ है, उससे हिसाब लगाएं आज तो एक हज़ार रुपये रोज की आमदनी होनी चाहिए, इतनी दिहाड़ी कम से कम होनी चाहिए। लेकिन सरकार तो जो ये तीन सौ इकतीस रुपये हरियाणा में उसी में कह रहे हैं कि तो बहुत ज़्यादा कर दिया हमने, सारे हरियाणा देश में सबसे ज़्यादा है।
और काम दे नहीं रहे हैं। काम कहीं भी मतलब यानी कि दस दिन, बीस दिन, तीस दिन, बस इससे ज़्यादा कोई काम नहीं है। और वो भी वहाँ है जहाँ मजदूर शोर मचा रहे हैं, नहीं तो काम ही नहीं है। तो इससे पता चलता है कि सरकार किसकी है ये।
अच्छा, तीन कानून जो आप लोग उसके लिए बैठे थे, इतना टाइम जो बॉर्डर पे बैठे थे, तो तीन कानून पे तो पीछे हट गई सरकार।
वो तो मजबूरी में हटना पड़ा ना, आंदोलन का जब दबाव आया उससे हटा है, अपनी मर्जी से थोड़ी आए, तो बेशर्मी है। अभी जब जो कानून जो है हमारे जो किसानों के एक्सपर्ट लोग थे उन्होंने कह दिया पूरी तरह से किसान विरोधी हैं, किसान इस पर सड़कों पर आ गया। अब एक साल डेढ़ साल जो है हमें बैठना पड़ा और हमारे इतने किसान साथी शहीद हो गए। उसके बाद जब उन्होंने देखा कि अब तो दबाव ज़्यादा बढ़ गया, नहीं तो अब ये किसान समझ गए कि ये जो सरकार है ये कारपोरेट प्रस्त सरकार है, पूंजीपतियों की सरकार है और तुम तो जाओगे ही, तुम्हारी ये पूंजीवादी व्यवस्था के ऊपर भी निशाना हो सकता है। इसलिए जो है ना अपने पूंजीपति दोस्तों को बचाने के लिए अभी उन्होंने अपनी ये चाल वापस ले ली है, लेकिन अभी भी कोशिश में है टेढ़े तरीके से इनको लागू किया जाए। ये चल रहा है षड्यंत्र अभी भी।
तो पूंजीपतियों की है सरकार, आम जनता गरीब ज-, जनार्दन की नहीं है।
जनता की होती, आप इन देखो, जनता की होती तो जनता के लिए काम करती ना। जनता की समस्या तो आज रोजगार की है, सबसे बड़ी समस्या जो है भाई इसको स्थायी रोजगार मिलना चाहिए, लेकिन स्थायी रोजगार का तो कोई खाना नहीं छोड़ा है। आप यूं देखो यहाँ तक कि फौज, फौज में भी चार साल के लिए भर्ती कर रहे हैं, कह रहे हैं अग्निवीर बनेंगे चार साल में, और अपनी फैक्ट्री में अपना अपना
बड़े बड़े बैनर तो लगाए जाते हैं कि रोजगार मिल गया, चार लाख रोजगार मिला है।
अरे ये तो आप कानून में देखो ना, यूं कहते हैं कि एक हफ्ते में किसी को दो घंटे भी रोजगार मिल गया उसको बेरोजगार नहीं मानती सरकार जो है। ये I L O का जो फार्मूला है, तो इससे पता चलता है कि क्या किसी को दो घंटे में काम मिल गया हफ्ते में, क्या वो रोजगार वाला हो गया क्या? रोटी उसको रोज खानी है, रोटी का खर्चा आज जो सरकार बता, ए, डॉक्टर बताते हैं कि बैलेंस डाइट मिलनी चाहिए, पांच सदस्यों के परिवार के लिए लाओ आप साहब कितना चाहिए, रोटी रोटी नहीं खा सकता है आप यूं तो दो घंटे काम में तो वो, और रो, रोटी उसके रोज खानी है, तो बताओ कहाँ जाए वो। ये आप देखो मोदी खुद कहता है कि भी हमने अस्सी करोड़ लोगों को पाँच किलो राशन रोज दिया, तो इससे साबित होता है कि देश के अस्सी करोड़ लो, लोग जो हैं ऐसी स्थिति में हैं, इतने बेरोजगार इतने गरीब हैं कि वो रोटी भी नहीं खा सकते हैं, रोटी भी खरीद नहीं सकते हैं। तो ये तो ड्रामा इनका सारा समझ में आ रहा है, बिल्कुल खुल रहा है।
आप कह रहे ड्रामा समझ में आ रहा है, लेकिन जनता तो है मोदी के साथ ही जा रही है लगातार। अब दो हज़ार चौबीस की तैयारी चल रही है, कहीं जनता दिखती नहीं है, बेरोजगारी से परेशान है, हताहत है,
अरे ये जो लोग मर रहे हैं, अब ये सर मीडिया में भी दो पक्षीय लोग हैं, एक जो है मीडिया में पूंजीपतियों के पक्षधर, सरकार के पक्षधर लोग हैं, और दूसरी तरफ जो सच दिखाने वाले लोग हैं, क्योंकि मीडिया का जो काम होता है सच्चाई दिखाना होता है, सच्चाई दिखाने वाले भी पत्रकार यहाँ हैं और सच को झूठ बनाने वाले पत्रकार भी हैं, दोनों प्रकार के हैं।
मीडिया पे दिखाया नहीं जाता है ये सब।
और दूसरी बात क्या है कि मीडिया जो है आज कारपोरेट घरानों के नियंत्रण में है, जिसकी वजह से मोदी की जय जयकार हो रही है। जनता का मीडिया इसके बराबर में अगर तैयार होता है, जनपक्षीय पत्रकार अपनी भूमिका अदा करते हैं तो सारी पोल खुल जाएगी। ग्राउंड में चलो हमारे साथ, हम आपको दिखाते हैं कि सच्चाई क्या है, कैसे लोग गरीबी में जी रहे हैं, वो मोदी की जय जयकार कैसे कर रहे हैं। आप चलें हमारे साथ, हम आपको मजदूर बस्तियों में चलो हमारे साथ, किसानों की हालत, गरीब किसानों की हालत, हम धनी किसानों की बात नहीं कर रहे हैं, मुट्ठी भर तो हो सकते हैं गांव में दस बीस किसान ऐसे हैं जिनके चेहरे लाल होंगे, लेकिन जो गरीब किसान है जिसके पास एक दो एकड़ ज़मीन है, जो मुश्किल से गुजारा कर रहा है, उसकी मजदूरों से भी स्थिति खराब हो रही है आज।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप आपने देखा किस तरीके से किसान हताहत है, आम जनता परेशान है, महंगाई से जूझ रही है लगातार, जिस तरीके से खाने पीने की चीज़ों पे जीएसटी से जूझ रही है, लगातार महंगाई बढ़ रही है, सिलेंडर महंगा हो रहा है, तो आखिर आम जनता करे तो क्या करे। वहीं किसान भी अब जो है सड़कों पर उतर के आ चुके हैं, लगातार अपनी मांगों को, डिमांडों को लेकर लगातार यहाँ प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन सरकार सोई हुई है, सरकार के कान पे जूं तक नहीं रेंग रही है। शायद इनकी आवाज़ें सरकार तक पहुंच जाए, इसीलिए ये यहाँ पर आज धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और आने वाले टाइम में भी इन्होंने कहा है कि ये बड़ा प्रदर्शन करेंगे। इसी के साथ देखते रहिए JANHIT AWAZ, मेरे सहयोगी धर्मेंद्र के साथ मैं पूजा, दिल्ली जंतर मंतर।